Good morning everyone, welcome to Civil Services Study, welcome back. Practice set number 409 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें हम इम्पोर्टेंट Current Affairs के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, ठीक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 409 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। आज डेट हो गई है 23 अप्रैल 2021 जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 1, विषय आधारित यानी subject wise QS world university ranking 2021 में जीव विज्ञान और मेडिसिन, ठीक है, जीवन विज्ञान और मेडिसिन के क्षेत्र में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष स्थान पर है? देखिए QS world university ranking जारी की गई है। अभी कल एक प्रश्न बनाया था कि टॉप 100 में भारत के कितने संस्थान हैं, तो उसका उत्तर है 12 संस्थान है। अब इसमें जो है ना पांच विषयों को पांच विषयों में जो है बांट दिया है पूरे को, ठीक है। अभी देखेंगे कौन कौन से विषय हैं। फिलहाल आप बताइए कि लाइफ साइंस और मेडिसिन में कौन सी यूनिवर्सिटी टॉप पर है। चार ऑप्शन है यहाँ पर, IISc Bengaluru, Stanford University, University of Oxford और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। बताइए जीव विज्ञान और मेडिसिन में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष पर है? लाइफ साइंस एंड मेडिसिन में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी पहले स्थान पर है, दूसरे पर है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड और तीसरे पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है। ऑप्शन नंबर 1 है इसका आंसर। तो जीव विज्ञान एवं मेडिसिन श्रेणी में देखा जाए तो लाइफ साइंस एंड मेडिसिन में शीर्ष संस्थान कौन कौन से हैं? Harvard University, University of Oxford और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी। देखिए विषय आधारित QS uni QS world university ranking 2021 में कुल 51 विषयों को जो है शामिल किया गया है। कितने हैं? कुल 51 विषय। लेकिन इन 51 विषयों को 5 व्यापक विषय क्षेत्रों में वर्गीकृत कर दिया गया है। वो कौन कौन से हैं? कला एवं कला एवं मानविकी, ठीक है, यानी आर्ट एंड ह्यूमैनिटीज़, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है, जीव विज्ञान, जीवन विज्ञान और मेडिसिन में, ठीक है, लाइफ साइंस एंड मेडिसिन में, तो इसमें मिला है हार्वर्ड को, ठीक है। प्राकृतिक विज्ञान नेचुरल साइंस में बांटा है चौथा, और पांचवा बांटा है सामाजिक विज्ञान एवं प्रबंधन में, ठीक है, सोशल साइंस एंड मैनेजमेंट में। अब इनमें से प्रश्न पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना किसकी है? एक तो इसकी है इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी की, और दूसरी इसकी है, ठीक है। तो पहले के ऊपर प्रश्न तो बन गया, अब इसका आंसर दूसरे मतलब तीसरे वाले के ऊपर तो बन गया जीवन विज्ञान। अब इसका उत्तर और करिए तो जरा। विषय आधारित QS world university ranking 2021 में इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी, ठीक है, इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष स्थान पर है बताइए।
इसमें है M I T, Massachusetts Institute of Technology, USA, option number D. ठीक है, तो इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी में जो शीर्ष तीन संस्थान हैं उनको देखें। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी प्रथम पर है, दूसरे पर है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और तीसरे पर है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज। ठीक हो गया। चलिए इस प्रश्न का उत्तर करिए तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 की रिपोर्ट में भारत को निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पूछा गया है कई बार टेस्ट में। बताइए, एक सौ बयालीसवां संस्था जो निकालती है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारिता द्वारा लाभकारी संस्था रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा प्रकाशित किया जाता है। 180 देशों के बीच भारत पिछले साल की तरह एक सौ बयालीसवें स्थान पर है। ठीक है, इस सूचकांक में नॉर्वे सबसे ऊपर है और इसके बाद है फिनलैंड और तीसरे पर है डेनमार्क। इस प्रश्न का उत्तर तो पता ही चल गया होगा आपको। विश्व पृथ्वी दिवस निम्नलिखित में से कब मनाया जाता है? वर्ल्ड अर्थ डे 21 अप्रैल को नहीं, 22 अप्रैल को। तो विश्व भर में 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस यानी वर्ल्ड वर्ल्ड अर्थ डे 2021 मनाया जाता है। ठीक है, वर्ल्ड अर्थ डे मनाया जाता है 2021 इस बार मनाया गया। देखिए, पृथ्वी को संरक्षण प्रदान करने के लिए, ठीक है, और सारी दुनिया में इसमें सहयोग और समर्थन के लिए पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। इस दिन पर्यावरण संरक्षण और पृथ्वी को बचाने का संकल्प लिया जाता है। पृथ्वी दिवस का मुख्य उद्देश्य क्या है? पर्यावरण संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक बनाना। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत के व्यापार उपचार महानिदेशक और किस देश के व्यापार एवं शुल्क आयोग के बीच हस्ताक्षरित समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? भारत और बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर ए। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत के व्यापार उपचार महानिदेशक और बांग्लादेश के व्यापार और शुल्क आयोग के बीच हस्ताक्षरित समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है। इस समझौते का उद्देश्य है विश्व व्यापार संगठन के प्रावधानों के अनुसार सूचना, व्यापार, उपचार और अन्य गतिविधियों के आदान प्रदान को बढ़ावा देना भारत और बांग्लादेश के बीच। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के अंतर्गत हेल्थ केयर वर्कर्स की बीमा योजना को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? बताइए। कल्याण लिखा है ये।
एक साल के लिए बढ़ा दिया, एक वर्ष के लिए, बी है इसका आंसर। तो सरकार ने कोरोना वायरस महामारी से लड़ रहे हेल्थ वर्कर्स को राहत प्रदान की है। सरकार ने हेल्थ वर्कर्स के लिए बीमा योजना को जो है एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया है। सरकार ने पिछले साल प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत कोरोना वायरस महामारी के खिलाफ जंग में पहली पंक्ति में खड़े हेल्थ वर्कर्स के लिए बीमा योजना जो है वो लॉन्च की थी। इस बार उसको एक वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट है प्रश्न। देखिए, प्रियंका मोहिते नेपाल की किस चोटी को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड प्रश्न थंबनेल पर पूछा एक, ठीक है, कि नेपाल की माउंट अन्नपूर्णा चोटी को फतेह करने वाली भारत की पहली महिला का नाम क्या है? प्रियंका मोहिते। तो ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। तो देखिए, दुनिया की दसवीं सबसे ऊंची चोटी माउंट अन्नपूर्णा को फतेह कर प्रियंका मोहिते ने मोहिते ने अपने नाम जो है एक कीर्तिमान स्थापित किया है। देखिए, जो माउंट अन्नपूर्णा की चोटी है, ठीक है, इस पर पहुंचने वाली प्रियंका मोहिते भारत की पहली महिला हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है। बात करें अन्नपूर्णा की, तो अन्नपूर्णा पर्वत समूह उत्तर मध्य नेपाल के हिमालय में स्थित है, जिसमें 8000 मीटर से अधिक की चोटी शामिल है, ठीक है, तथा 7000 मीटर से लेकर 7000 मीटर से अधिक की वहाँ पर तेरह चोटियाँ हैं, ठीक है, और 6000 मीटर से अधिक सोलह चोटियाँ शामिल हैं वहाँ पर। तो सारे के सारे नेपाल में ही है ये, ठीक है। माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट अन्नपूर्णा, कंचनजंगा कहाँ पर है? ये तो भारत के सिक्किम में है, तो ये भी वैसे एलिमिनेट हो जाता। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। आईपीएल के क्रिकेट इतिहास में बतौर कप्तान कौन सा खिलाड़ी एक ही क्रिकेट टीम में रहकर 200 मैच खेलने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? कौन है? एक ही टीम में रहते हुए उसी टीम में कप्तानी करते हुए 200 मैच खेलना, क्या है इसका उत्तर? विराट कोहली? नहीं। रोहित शर्मा? नहीं। महेंद्र सिंह धोनी? हाँ। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। तो आईपीएल 2021 के बारहवें मैच में राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ मैदान पर उतरने के साथ ही एम एस धोनी ने एक नया कीर्तिमान अपने नाम कर लिया। वे किसी एक फ्रेंचाइजी के लिए 200 मुकाबलों में कप्तानी करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। ठीक है, हाल ही में महेंद्र सिंह धोनी ने चेन्नई के लिए 200 मैच खेलने का जो है रिकॉर्ड बनाया था और अब उन्होंने एक कदम और आगे बढ़ाते हुए इस फ्रेंचाइजी के लिए 200 मैचों में कप्तानी करने का रिकॉर्ड भी बना लिया है। ठीक है, सब कुछ एक ही दिन हो गया, एक ही मैच में। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक की रिपोर्ट के मुताबिक 115 देशों की लिस्ट में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है?
और भारत की स्थिति प्रथम पर तो बहुत मुश्किल है, ठीक है। स्वीडन है प्रथम स्थान पर, ऑप्शन नंबर डी। तो भारत ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक में 115 देशों में सतासीवें स्थान पर है, ठीक है। यह सूचकांक विभिन्न पहलुओं के आधार पर देशों की ऊर्जा प्रणालियों के वर्तमान प्रदर्शन पर नज़र रखता है और इस सूचकांक में शीर्ष दस देशों में पश्चिमी और उत्तरी यूरोप के देश शामिल हैं। इस सूचकांक में स्वीडन प्रथम स्थान पर है और दूसरे स्थान पर है नॉर्वे और भारत सतासीवें स्थान पर। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। हाल ही में भारत के अड़सठवें चेस ग्रैंड मास्टर निम्नलिखित में से कौन बने हैं? अड़सठवें की बात हो रही है, सिक्सटी एटवें। डी गुकेश नहीं है, विश्वनाथन आनंद तो पहले थे, राज्यवर्धन सिंह राठौर चेस थोड़ी खेलते हैं। पहला आंसर हो जाएगा अर्जुन कल्याण। तो देखिए हाल ही में तमिलनाडु के अर्जुन कल्याण भारत के अड़सठवें भारत के अड़सठवें चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं, ठीक है। जब उन्हें कब बने वो? जब उन्होंने सर्बिया में जीएम राउंड रॉबिन रूजना जॉर थ्री के पांचवें दौर में ड्रैगन कौशिक को हराने के बाद, ठीक है, ड्रैगन कौशिक को हरा दिया उन्होंने, ठीक है। 2500 ई एल ओ अंक पार किया। ये चेस की भाषा है, ठीक है। देखिए अर्जुन को जो है I am Saravanan और यूक्रेनी जीएम अलेक्जेंडर गोलोस्पोव द्वारा प्रशिक्षित किया गया है। अर्जुन ने जो है नौ साल की उम्र से ही चेस खेलना शुरू कर दिया था और एक साल बाद ही अपनी विश्व शतरंज महा महासंघ रेटिंग जो है उन्होंने हासिल कर ली थी। विश्वनाथन आनंद ये नाम याद रखिएगा, 1988 में भारत के पहले ग्रैंड मास्टर बने थे ये चेस के, विश्वनाथन आनंद। ये हैं अर्जुन कल्याण। देखिए बात करें विश्व शतरंज महासंघ की, तो जिसे फाइड के रूप में भी जाना जाता है, इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के लुसाने में, ठीक है। तो अर्जुन कल्याण भारत के अड़सठवें चेस के ग्रैंड मास्टर, पहले कौन थे? 1988 में बने विश्वनाथन आनंद। तो दस प्रश्न थे करंट से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस एक बार तो कर ही लेना। धन्यवाद।